दोस्तों, अगर आप इंडिया पोस्ट ऑफिस बैंक का BC point लेना चाहते हैं, यानी कि CSP खोलना चाहते हैं, तो अब आप बहुत ही आसान तरीके से दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई करके इंडिया पोस्ट ऑफिस बैंक का जो BC point है उसे ले सकते हैं। तो किस प्रकार से दोस्तों BC point के लिए अप्लाई करना है, कैसे हमें BC point मिलेगा और BC point लेने के बाद हम कौन-कौन सी सर्विस पर काम कर पाएंगे, क्या है पूरा प्रोसेस, अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा एंड तक देखते रहो।
दोस्तों india post payment bank का BC point लेने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में गूगल को ओपन कर लेना है। गूगल को ओपन करके यहाँ पर सर्च करना है IPPB, जैसा कि आप देख लीजिए, और जो पहला लिंक आएगा India post payment bank personal का, इस लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है और ये जो पॉपअप मैसेज आएगा आपके सामने, इसे दोस्तों आपको यहाँ से कट कर देना है। अब इस प्रकार से दोस्तों india post payment bank का पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सर्विस रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद second option non IPPB customer और यहाँ पर एसोसिएट विथ अस के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, आपके सामने इस प्रकार से एसोसिएट विथ अस का फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले इंडिविजुअल बिजनेस करस्पॉन्डेंट आपको ये पहला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ठीक है, तो यहाँ पर चेकबॉक्स पे क्लिक करके इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आएंगे, नाम के आगे जो आप टाइटल लगाते हैं उसे आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अब आपका जो फर्स्ट नेम है उसे यहाँ पर टाइप कर देंगे। आपका जो लास्ट नेम है उसे आप यहाँ पर टाइप कर देंगे। आपका जो मोबाइल नंबर है दोस्तों उसे आपको यहाँ पर सही सही टाइप कर लेना है। ठीक है, इतना करने के बाद यहाँ पर आपको ईमेल आईडी टाइप करना है। यहाँ पर आपको एड्रेस का फर्स्ट लाइन डाल देना है। ठीक है, एड्रेस का जो सेकंड लाइन है वो आप यहाँ पर दे देंगे। उसके बाद जो एड्रेस का पिन कोड है उसे आपको यहाँ पर टाइप करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर पिन कोड टाइप कर लेते हैं, यहाँ पर आपको नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट करने का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पर पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट करेंगे, आगे का सब कुछ यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है, आप देख सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ से आपको नीचे की तरफ आना है, एनी स्पेसिफिक रिक्वेस्ट। तो यहाँ पर दोस्तों आपको लिख देना है कि आपके पास काफ़ी ज़्यादा कस्टमर है, आपको BC point लेना है और लोगों को जो है मदद करनी है, उनको सर्विसेज का लाभ देना है। इस प्रकार से आप अपने हिसाब से यहाँ पर इंग्लिश या फिर हिंदी में लिख सकते हैं। ठीक है, ये सब लिखने के बाद नीचे आना है, I agree का ये जो चेकबॉक्स है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों ये जो कैप्चा कोड है इसे आपको यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों सबमिट वाले बटन पर क्लिक करके इसे सबमिट करना है। जैसे आप सबमिट करते हैं, your submission has been successful यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा, यानी कि जो आपका रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली यहाँ से सबमिट हो गया है। अब india post payment bank की तरफ से दोस्तों आपको एक कॉल या फिर एक ईमेल आएगा, उसके जरिए आपको कॉन्टैक्ट किया जाएगा और आगे का जो प्रोसेस है वो बताया जाएगा और आपको जो BC point है वो दे दिया जाएगा। अगर दोस्तों आपने यहाँ से कई बार अप्लाई किया है, आपको रिप्लाई नहीं आता है, रिप्लाई नहीं मिलता है, तो ऐसे में कैसे दोस्तों आप india post payment bank का BC point लेंगे, उसके बारे में भी दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। तो ये मैंने आपको पहला ऑनलाइन तरीका बता दिया है। अब जो दूसरा है वो ऑफलाइन का है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्या करना है, सर्च करना है। बीसी लिखेंगे और सर्च के ऊपर आप क्लिक कर देंगे तो इस प्रकार से आपके सामने पेज ओपन होगा। यहाँ पर नीचे आएंगे, click here to download application form दिया है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। आपके सामने इस प्रकार से दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाता है, आप देख सकते हैं। इसे आपको नियर बाय साइबर कैफे में जाके प्रिंट करके निकाल लेना है और इसमें आपको पूरा डिटेल सही सही फिलअप कर लेना है, ठीक है। सब कुछ आपको यहाँ पर फिलअप करना है, अपना फोटो यहाँ पर चिपका लेना है, उस पर आपको सिग्नेचर भी कर देना है। यहाँ पर लिखा हुआ है, आप पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ करने के बाद आपके नियर बाय जो भी दोस्तों पोस्ट ऑफिस है वहाँ पर ले जाकर इस फॉर्म को आपको जमा कर देना है। साथ में अगर आपसे कोई डॉक्यूमेंट मांगा जाता है तो डॉक्यूमेंट भी आपको दे देना है, ठीक है। इतना काम करने के बाद दोस्तों वह पोस्ट ऑफिस वाले आपको जो है कुछ दिन बाद कांटेक्ट करेंगे। जो भी आपने मीन्स कॉन्टैक्ट नंबर या फिर ईमेल आईडी दिया होगा उसके जरिए दोस्तों आपको कांटेक्ट किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको आगे का प्रोसेस जो है बताया जाएगा बीसी पॉइंट के लिए एंड आपको जो है बीसी पॉइंट दे दिया जाएगा। जैसे दोस्तों आपको बीसी पॉइंट मिल जाएगा तो स्टार्टिंग में दोस्तों आपको ज़्यादा सर्विस पर काम करने को नहीं मिलेगा, कुछ ही गिने चुने सर्विस आपको दिए जाएंगे और उस पर अगर आप प्रॉपरली अच्छे से वर्क करते हैं, आपके कस्टमर बेस अच्छे से हैं, तो ऐसे में दोस्तों जो है india post payment bank की तरफ से आपके जो सर्विसेज है उसे बढ़ा दी जाएंगी। फिर आने वाले दिनों में आप लोगों के आधार कार्ड में मोबाइल नंबर को भी लिंक कर पाएंगे। जो बच्चे होते हैं उनका दोस्तों आप आधार कार्ड बना पाएंगे, यानी कि जीरो से पाँच साल तक के बच्चों का आधार कार्ड बना पाएंगे और अकाउंट ओपन कर पाएंगे। मीन्स ऐसे काफ़ी सारे और भी सर्विसेज आपको दे दिया जाएगा। तो स्टार्टिंग में कम सर्विस मिलेगा, जैसे जैसे आपका अच्छा बेस बनेगा आपको और ज़्यादा सर्विसेज यहाँ पर मिल जाएंगी। तो इस प्रकार दोस्तों आप india post payment bank का बीसी पॉइंट ले सकते हैं और मैंने दोनों ही तरीका बता दिया है, ऑनलाइन और ऑफलाइन। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.